Blender Tutorials की श्रंकला में आपका स्वागत है यह टुटॉरियल Blender 2.59 में आउटलाइनर विंडो के बारे में है यह स्क्रिप्ट देवेंद्र कैरवान द्वारा अनुवादित है और आवाज यश्वोरा द्वारा दी गई है यह टुटॉरियल देखने के बाद हम सीखेंगे आउटलाइनर विंडो क्या है आउटलाइनर विंडो में आई, एरो और कैमरा आइकन्स क्या है और आउटलाइनर विंडो में डिस्प्ले मैन्यू क्या है मैं मानता हूँ कि आप Blender Interface के बुनियादी तत्वों के बारे में जानते हैं यदि नहीं तो कृपिया हमारे पिछले टिटॉरियल Blender Interface का बुनियादी विवरण का अनुकरण करें Blender में Outliner डेटा की Flow Chart सुची है डिफॉल्ट रूप से यह Blender Interface के उपरी दाई कोने पर उपलब्द है Outliner विंडो का आकार बदलें नीचे किनारे पर बाया क्लिक करें और इसे नीचे ड्रैग करें बाय किनारे पर बाया क्लिक करें और इसे बाई तरफ ड्रैग करें हम अब Outliner विंडो में Options अधिक स्पष्ट देख सकते हैं Blender Windows का आकार कैसे बदलें यह सीखने के लिए हमारा Tutorial देखें How to Change Window Types in Blender View पर बाया क्लिक करें यहां कई सारे Options है जैसे Show Restriction Columns Show Active Show or Hide One Level Show Hierarchy Duplicate Area into New Window और Toggle Full Screen Show Restriction Columns को निश्क्रिय करें यह Outliner विंडो पर उपलब्द दाएं कोने पर सभी दर्शनिय, चुन्ने योग्य और Renderable Options को निश्क्रिय करता है फिर से View पर बाया क्लिक करें दर्शनिय, चुन्ने योग्य और Renderable Options को सामने लाने के लिए Show Restriction Columns सक्रिय करें Outliner विंडो में Cube की बाईं तरफ प्लस साइन पर बाया क्लिक करें एक Cascade सूची प्रदर्शित होती है यह आपको चुनित Object की Properties की एक सूची प्रदर्शित करती है हम इनकी आगे के Tutorials में विस्तार में चर्चा करेंगे Eye आपके Object को 3D View में प्रकट और अद्रिश्य करता है उदारण स्वरूप Cube के लिए Eye पर बाया क्लिक करें अब Cube 3D View में नहीं दिखता है फिर से Cube के लिए Eye पर बाया क्लिक करें Cube को अब 3D View में देख सकते हैं Arrow 3D View में आपके Object को चुनने योग्य और न चुनने योग्य बनाता है उदारण स्वरूप Cube के लिए Eye पर बाया क्लिक करें 3D View में Cube पर दाया क्लिक करें Cube को नहीं चुन सकते हैं फिर से Outliner विंडो में Cube के लिए Arrow पर बाया क्लिक करें 3D View में Cube पर दाया क्लिक करें Cube को अब चुन सकते हैं Camera आपके Object को Renderable या Non-Renderable बनाता है Cube के लिए Camera पर बाया क्लिक करें Scene को प्रस्तुत करने के लिए अपने Keyboard पर F12 दबाएं Cube Render में प्रदर्शित नहीं है 3D View में वापस जाने के लिए अपने Keyboard पर Escape दबाएं फिर से Outliner विंडो में Cube के लिए Camera पर बाया क्लिक करें Scene प्रस्तुत करने के लिए F12 दबाएं Cube को अब Render में देखा जा सकता है 3D View पर वापस जाने के लिए Escape दबाएं Outliner विंडो में Search बार पर बाया क्लिक करें यदि आपके Scene में कई सारे Objects है तो यह Search Tool Scene में समान वर्गों के Objects या एक विशिष्ट Object को खोजने में मदद करता है Outliner विंडो के सबसे उपरी बाय कोने का Scene आपके Blender Scene के सभी Objects और उनके संबंदित Elements को सूची बद्ध करता है All Scenes पर बाया क्लिक करें यह Drop Down सूची डिस्प्ले मेन्यू है यह Outliner Panel के लिए Display Options रखता है Current Scene पर बाया क्लिक करें आप वर्थमान Scene में उपलब्ध सभी Objects को Outliner विंडो में सूची बद्ध देख सकते हैं Display Menu खोलने के लिए Current Scene पर बाया क्लिक करें Visible Layers पर बाया क्लिक करें Active Layer या Layers में उपलब्ध सभी Objects Outliner विंडो में सूची बद्ध है हम Layers के बारे में विस्तार से आगे के Tutorials में सीखेंगे Display Menu खोलने के लिए Visible Layers पर बाया क्लिक करें Selected पर बाया क्लिक करें Outliner केवल उन Object को सूची बद्ध करता है जो 3D View में चुनित है Display Menu खोलने के लिए Selected पर बाया क्लिक करें Active पर बाया क्लिक करें Outliner केवल उस Object को सूची बद्ध करता है जो 3D View में सबसे हाल में चुना गया था डिस्प्ले मेन्यू खुलने के लिए अक्टिव पर बाया क्लिक करे सेम टाइप्स पर बाया क्लिक करे जैसा की नाम से पता चलता है सेम टाइप ओप्शन आउटलाइनर विंडो में उन सभी अबजेक्स को सूची बद्ध करता है जो एक ही वर्ग के होते है उदाहरन स्वरूप डेफॉल्ट रूप से 3D व्यू में क्यूब चुनित है अता आउटलाइनर सभी मेश अबजेक्स को सीन में सूची बद्ध करता है इस उदाहरन में सीन में केवल क्यूब ही मेश अबजेक्ट है हम Mesh Objects के बारे में विस्तार से Blender में Animation पर अधिक Advanced Tutorials में सीखेंगे डिस्प्ले मेन्यू खुलने के लिए Same Types पर बाया क्लिक करे Groups Scene में सभी समुहित Objects को सूची बद्ध करता है यहां कुछ और अन्य Options है जिने हम आगे के Tutorials में देखेंगे अतर यह Outliner Window का विसिलेशन है जब बड़े सीन के साथ कार्य कर रहे हूं जिसमें कई सारे Objects हों तो सीन में प्रत्यक Object को पता करने के लिए Outliner Window बहुत ही लाबदायक टूल बन जाता है अब एक नई फाइल बनाएं Outliner में चुनित को सूची बद्ध करें और Cube को Unrenderable बनाएं यह प्रोजेक्ट ICT के माध्यम से राष्ट्रिय साक्षरता मिशन द्वारा समर्थित है इस पर अधिक जानकारी निमना लिंक्स पर उपलब्द है oscar.iitb.ac.in और spoken-tutorial.org slash nmeict-intro Spoken Tutorial Project Spoken Tutorials का उपयोग करके कार्यशालाएं भी चलाता है उनको प्रमान पत्र भी देते हैं जो उनलाइन टेस्ट पास करते हैं अधिक जानकारी के लिए क्रिपिया-contact at the read spoken-tutorial.org पर लिखें हमसे जुडने के लिए धन्यवाद